वीकेंड के वार पे भाई साहब, इस बार जो वार है वो विवियन डीसेना पे हो रहा है। अब विवियन पे जो वार है वो कुछ ऐसा है कि विवियन आप क्या कर रहे हो, आपका कोई मुद्दा ही नहीं है। इस पे विवियन का कहना है कि सर मुझे फील हो रहा है कि मैं पिछले दो तीन हफ्तों से थोड़ा सा पीछे गया हूँ, मैं, मेरे पास मुद्दे नहीं है, वाकई में मैं पीछा, पीछे गया हूँ। ये क्या एक्सेप्ट करने वाली बात है भाई? आप एक्सेप्ट ऐसे कर रहे हो जैसे बहुत अच्छा काम किया आपने। एक्सेप्ट कर रहे हो तो आपको पहले भी रियलाइज़ हो गया था, लेकिन अविनाश की बैक स्टेपिंग के बाद आपने कोई एक्शन नहीं लिया। तो ये कैसा रियलाइजेशन है जहाँ पे आपको रियलाइज़ भी हो रहा है अपनी गलतियाँ, लेकिन उसके बावजूद भी आप आ, कोई एक्शन नहीं ले रहे हो। वैसे आपको बता दें कि इनकी वाइफ यानी कि नौरान अली बिग बॉस के घर में जब पहुंची, जब इनका हुआ कन्फ्रंटेशन एक दूसरे से आमना सामना जब हुआ, तो क्या कहा नौरान ने? तो नौरान ने कहा कि जो गैंग में आप बैठ रहे हो ना वो गलत कंपनी है, गलत कंपनी में आप बैठ रहे हो, दूसरे लोगों के साथ बैठो। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है कि अब क्या करण के साथ बैठेगा विवियन, शिल्पा के साथ बैठेगा या फिर रजत के पास जाएगा, क्या करेगा विवियन? मतलब आप ये सोचो ना कि जो लीड कर रहा था, जो शो जीतने वाला बंदा था, वो अब किसी और कंपनी में जाके बैठे, ये तो बड़ी अजीब सी बात है। तो ये कहा है कि आप गलत कंपनी में बैठे हो। और ये लोग जो हैं ये चुगली गैंग कहलाते हैं बाहर, इनको लोग चुगली गैंग कहते हैं। तो चलो अच्छी बात है, चुगली गैंग की बात हालांकि पहले भी हो गई थी कि ये चुगली गैंग कहलाते हैं। और ये कहा है नौरान ने विवियन को कि अगर तुम्हें लग रहा हो कि ये सिर्फ दूसरों पे वा, वार करते हैं, तुम पे वार नहीं करते हैं, तो ये तुम्हारी भी चुगलियां करते हैं। ऐसा नहीं है कि तुमको बख्शते हैं, तुमको भी नहीं बख्श रहे हैं ये। तो गलत कंपनी छोड़ो, दूसरी कंपनी में जाओ। मुझे समझ नहीं आ रहा अब विवियन किस तरीके से वो दूसरी कंपनी जाके ज्वाइन करेगा। <laughs> बहुत मुश्किल वाली घड़ी में विवियन फंस चुका है। वैसे अब देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा कि आगे वो करता क्या है।